Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। ये कहानी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, जो भारतीय संविधान के पिता कहलाए, दूरदर्शी विचारक, अर्थशास्त्री और क्रांतिकारी। किताबें पढ़ पढ़ मानव मात्र की आज़ादी का बीड़ा उठाए। कहानी का शीर्षक है B. R. Ambedkar, किताबों में जीवन। Original story B R Ambedkar, a life in books by Pratham books. कहानी लिखी है Yogesh Maitreya, चित्रांकन Nidhin Shobhana, हिंदी में अनुवाद Rishi Mathur. कहानी का वाचन Asawari Doshi. 14 अप्रैल 1891 के दिन जन्मे भारत देश के एक सपूत महान, नाम उनका भीमराव रामजी अंबेडकर। किताबों से जिन्होंने पाई सच्चाई और बुलंद सोच की पहचान। महार जाति में जन्मे, सहा बहुत अपमान। विद्यालय में उन्हें कक्षा से बाहर बैठाया। पुस्तक पढ़ पढ़ उन्होंने पाया ढेरों ज्ञान और दूजों से ज्यादा ऊंचा दर्जा पाया। नहीं था विद्यालय में कोई दोस्त पक्का, पर हर एक किताब ने दोस्ती खूब निभाई। सिखाया कैसे करे काम लोगों के हक का और करे सामना कैसे जो सिर उठाए बुराई। कक्षाओं के बाद बाग में अकेले बैठकर किताबें पढ़ते पढ़ते आता एक विचार, एक दिन बनाऊंगा किताबों का एक घर, ताकि शब्दों के साथ बुद्धि का हो विकास। बीतता गया समय यूं सन 1907 आया। मैट्रिक पास कर अंबेडकर ने बढ़ाया मान। बने पहले महार जिसने ये मुकाम पाया, यूं इस बेटे से पाई जाति ने कहने को जुबान। बस लगन से पढ़ना और सीखना था उनका काम। दी छात्रवृत्ति बड़ौदा के रजवाड़े ने खर्च उठाया। कला स्नातक के लिए उन्होंने दर्ज कराया नाम और बड़ा बनाने वाली किताबों से रिश्ता बनाया। व्याख्यानों के बाद भी पढ़ने में जुट जाते थे। बंबई के एल्फिंस्टन कॉलेज से स्नातक के दौरान ज्ञान के सागर की गहराइयों में आनंद पाते थे। किताबों में समाया था जैसे उनका सारा जहान। 17 के थे जब कौशल की सीमाओं को तोड़ा। शेक्सपियर के किंग लियर का अपने ढंग से किया बयान। इस नाटक के जरिए खुद को साहित्य से जोड़ा। देखने लायक था उनका जज्बा, सब थे हैरान।
जब पास किया स्नातक का इम्तिहान, दलित दमित समाज का बढ़ा मान, फिर आगे सोचा और पढ़ेंगे, मुक्ति की खातिर बढ़ते जाएंगे, करेंगे हर बाधा को पार। खुद के बूते अच्छे नतीजे हासिल कर परास्नातक और शोध का मन बनाया। 12 जुलाई 1913 को न्यूयॉर्क में उतर कोलंबिया विश्वविद्यालय में दाखिला पाया। कोलंबिया का पुस्तकालय देख जागी आस, पहले अछूत छात्र ने अमेरिका में जगह बनाई। पूरा हुआ एक सपना, हुआ आज़ादी का एहसास, बदला जीवन जो आशा की लौ जगमगाई। बैठ किताबों के संग सारे दिन और शाम, पलक न झपके मन में उमड़े सोच के ज्वार। खीले फूल जात पात के कांटों का रहे न नाम, आकाश छुए जन जन बहे आज़ादी की बयार। समय से पहले किया पूरा पढ़ाई का काम, एमए पीएचडी कर जीवन को चमकाया। जाना सीखना ही नहीं सच्ची शिक्षा का पैगाम, जो ना सीख को जीवन में उतारा। डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर दुनिया के सबसे बेहतरीन पाठकों में से एक थे। उनके निजी पुस्तकालय में पचास हजार से अधिक पुस्तकों का संग्रह था। लोग आमतौर पर अपने रहने के लिए घर बनाते हैं, लेकिन प्यार से Babasaheb के नाम से जाने जाने वाले भीमराव अंबेडकर ने अपनी किताबों के लिए एक घर बनाया। उन्होंने इस घर का नाम राजगृह रखा, जिस स्थान पर बुद्ध ने अधिकांश वर्षों में मानसून बिताया और जहां उन्होंने प्रसिद्ध शिक्षाएं दी। बचपन में उन्हें सार्वजनिक स्थानों के साथ-साथ स्कूल में भी भेदभाव के खिलाफ संघर्ष करना पड़ा, लेकिन उन्होंने इन सब के खिलाफ हाथ में किताब और दिल में उदारता लिए लड़ा। योग्यता की दृष्टि से आज भी वे भारत के सबसे अधिक पढ़े लिखे व्यक्ति हैं। उनके विचार हमारे लिए एक ऐसे समाज की कल्पना करते हैं जिसमें सभी नागरिक समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का आनंद ले सके। अगर उनके विचारों और पुस्तकों को हम पढ़ेंगे तो वे हमें समझदार, तार्किक और संवेदनशील नागरिक और इंसान बनाएंगे। और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।